दोस्तों, आपने दुनिया भर में बहुत सारे प्रकार के गाय देखे होंगे। आपने काले गाय देखे होंगे, आपने सफ़ेद गाय देखे होंगे, आपने भूरे गाय देखे होंगे और आपने चितकबरे गाय देखे होंगे। लेकिन आज की इस video में आप कुछ ऐसे गाय देखने वाले हैं जिनको देखने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे, क्योंकि इन गायों के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो देर किस बात की है, तो स्टार्ट करते हैं इंटरेस्टिंग video. और फ्रेंड्स, video को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस video को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपको इस video में 10 सबसे विशाल और ताकतवर गायों के बारे में पता चलने वाला है। ब्राह्मण। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले इस कैटल पे अपनी नज़र डालिए। ये एक ऐसी गाय है जो किसी भी सराउंडिंग में आसानी से जीवित रह सकती है। ये गाय आसानी से कुछ भी झेल सकती है। इसे कैटल की दुनिया का टर्मिनेटर भी कहा जाता है। बॉस इंडिकस जो भारत की प्रजाति है, इसी के मेल से ब्राह्मण को बनाया गया है। इसी कारण से ब्राह्मण किसी भी सराउंडिंग का आसानी से झेल सकती है, चाहे वो कितनी भी कड़कती गर्मी हो या फिर कितना भी खतरनाक से खतरनाक बीमारी। यहाँ तक कि ये पैरासाइट्स को भी आसानी से झेल सकते हैं। इसी कारण से इनका शरीर बहुत ज़्यादा मजबूत हो गया है। इस ब्रीड को और ताकतवर और और मजबूत बनाने के लिए अमेरिकी वैज्ञानिकों ने तीन अलग-अलग भारतीय गायों को मिलाकर ब्राह्मण के एक नए वर्जन को निकाला है, जो कि बहुत ज़्यादा मजबूत गाय है। ब्राह्मण के कंधे पे हम्प यानी कुबड़ होता है। इनके शरीर में बहुत ज़्यादा मसल्स होता है, जो इनको काफ़ी ज़्यादा अनोखा बना देता है। south Devon. अगर यूनाइटेड किंगडम में आपको सफ़र करते करते रेड और ब्राउन का एक मिक्सचर करके एक गाय मिल जाए तो आप समझ जाइएगा कि ये south Devon है, जो ब्रिटेन की सबसे बड़ी कैटल मानी जाती है। इस गाय का कलर लाइट रेड या फिर रेड एंड ब्राउन का कॉम्बिनेशन होता है। इस प्रजाति के कुछ गायों के पास सींग होता है और कुछ के पास नहीं होता। इस गाय को मीट के लिए पाला जाता है। एक south Devon फीमेल गाय का वज़न करीब 1500 पाउंड का होता है। और दोस्तों, आज तक की सबसे वजनी south Devon cow का वज़न 4000 पाउंड था, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। ये cow नॉर्मल cow से काफ़ी जल्दी ग्रो होते हैं। Chianina. दोस्तों, साइंटिस्टों के अनुसार इस गाय की प्रजाति दुनिया के सबसे पुराने गाय की प्रजाति में नंबर वन पर आती है। इस गाय की प्रजाति को अफ्रीका और एशिया में पाला जाता है। इन गायों का वज़न करीब 2800 पाउंड का होता है। और अगर हम इनकी लंबाई की बात करें तो ये पाँच फुट आठ इंच तक लंबे हो सकते हैं। और अगर हम इनके कंधे की लंबाई की बात करें तो ये करीब पाँच फुट तक लंबा होता है। और दोस्तों, अब तक तो आप समझ गए होंगे कि इनका शरीर कितना ज़्यादा विशालकाय होता है, लेकिन इनका स्वभाव इनके शरीर के जैसा नहीं होता। ये स्वभाव से ज़्यादा खतरनाक और गुस्सैल नहीं होते हैं।
The German Angus. Cattle की यह प्रजाति 1950 में तीन गायों को क्रॉस करके बनी थी। और फ्रेंड्स, इसको ज़्यादातर मीट के लिए पाला जाता है क्योंकि इसके मीट में बहुत ज़्यादा कम फैट होता है, इसी कारण से लोग इसका मीट खाना पसंद करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर हम इनके वज़न की बात करें तो ये गाय एवरेज 2600 पाउंड की होती है। ये तीन चीज़ जिस पे ये आसानी से खरे उतरते हैं जो एक किसान को चाहिए होता है, यानी milk production, meat production and growth production, जो इन तीनों के मामले में काफ़ी ज़्यादा बेहतर गाय हो जाती है। और दोस्तों, उम्मीद है आपको इस video में मज़ा आ रहा होगा। अगर आपको इस video में मज़ा आ रहा है तो इस video को यहीं पर लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस मिलती रहती हैं। The glan. और दोस्तों, the glan cattle बहुत ज़्यादा रेयर कैटल होते हैं क्योंकि इस दुनिया में सिर्फ 2000 ही the glan cattle बचे हैं। और दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये कैटल सिर्फ जर्मनी में आपको देखने को मिलेंगे, वो भी जर्मनी के सिर्फ एक खास सराउंडिंग में, बाकी ये पूरी जर्मनी में आपको कहीं नहीं देखने को मिलेंगे। और दोस्तों, इस गाय को मीट के लिए पाला जाता है। स्टार्टिंग में जर्मनी में स्विस ब्राउन कैटल को पाला जाता था, लेकिन फिर दो कैटल को क्रॉस करने के बाद इस कैटल को निकाला गया। और जब लोगों ने इस, इसके मीट को टेस्ट किया तो लोगों को इसका मीट बहुत ज़्यादा पसंद आया, तभी से इस कैटल का शुरुआत हो गया, तभी से लोग इसे पालने लगे। The parthanesh. दोस्तों, अगर कोई विशालकाय और सबसे मस्कुलर गायों का कंपटीशन हो तो ये इस गाय का नाम ज़रूर आएगा, क्योंकि इस गाय को देखने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे क्योंकि ये गाय बहुत ज़्यादा मस्कुलर दिखती है। इस गाय का शरीर किसी को भी डराने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, इस गाय का उपयोग मिल्क प्रोडक्शन और मीट प्रोडक्शन के लिए होता है, क्योंकि इनका मीट और मिल्क बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। पहले के ज़माने में सबसे ज़्यादा दूध फ्रांस में इन्हीं गायों का जाता था। और दोस्तों, अगर हम इनके एवरेज वेट की बात करें तो ये करीब 2800 पाउंड जितने वज़नी हो सकते हैं। मैने एंजो। 19वीं सदी में फ्रांस के फार्मर को कुछ ऐसी कैटल चाहिए थी जो बहुत जल्दी बड़ी हो, जिसमें बहुत ज़्यादा मसल्स हो, और इन्हीं के डिमांडों का पूरा करती है मैने एंजो। ये कैटल बहुत ज़्यादा विशाल का, बहुत ज़्यादा मस्कुलर होती है। लेकिन फार्मर्स को इससे भी संतुष्टि नहीं थी। फार्मरों ने मिलकर इंग्लैंड के कैटल के साथ इसका क्रॉस करवाया। उसके बाद उनके सामने एक ऐसा कैटल आया जो कि बहुत ज़्यादा विशालकाय और मस्कुलर था। इसको देखने के बाद कोई भी हैरान हो सकता है, क्योंकि ये गाय हर चीज़ में नंबर वन है। ये मिल्क प्रोडक्शन हो या फिर मीट प्रोडक्शन, इसी कारण से ये गाय फ्रांस में बहुत ज़्यादा फेमस है। तो दोस्तों, ये थी कुछ विशालकाय और ताकतवर गायों के बारे में कुछ interesting and amazing knowledge. So friends, अगर आपको ये video पसंद आई हो तो इस video को यहीं पर लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस बनाते रहें। तो चलिए दोस्तों, इस video को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलेंगे किसी अगली एजुकेशनल video में। तो तब तक के लिए नमस्कार।